हलो दोस्तों आप सभी को टेक्निकल यानी चलम स्वागत है तो आज हम लोग स्टेटी करेंगे गड़िसे सम्मंदित ट्रेंट टॉपिक को जो कि किसी भी कंप्यूट इग्जाम के पॉइंट ओवी से बहुत इंपॉर्टेंट है इससे सम्मंदित चेत्रफर टॉपिक चाल बराबर दूरी वटे समय यह हमारा बैसिक फ़ॉर्मूला होता है जिसका हम लोग ट्रेंट से सम्मंदित कुशन में यूज करते हैं अगर आपको दूरी और समय निकालना होगा, तो यहाँ से आप तिर्या गुड़ा करके निकाल सकते हैं, तो तिर्या गुड़ा करेंगे तो दूरी बराबर कितना हो जाएगा, इस तरह से, तो चाल इंटू समय, अगर आपको समय निकालना है, तो यहाँ पे हम दोग चाल भी हो जाए गई हमारा दूरी बटे चाल इस तरह से निकाल सकते हैं उसके बाद पहला कुशन में देख लेते हैं एक रेल गाड़ी बहतर किलोमेटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है उसकी चाल मीटर प्रति सेकंड में ग्याद करना है तो आपको कुशन आपको किलोमेटर प् सेकंड में तो यहाँ पर एक किलोमेटर बराबर पांच बटे अठारा करके निकाल सकते हैं तो पांच बटे अठारा का मतलब क्या होता है यह हमारा एक हजार मीटर होता है और यह हमारा चतिस सो सेकंड होता है तो इसको हम लोग डिवाइड करते हैं तो यह हमारा दो पंच और यह 18 इस तरह से इस तरह से हम लोग 5 बट अठारा का यूज करके मीटर प्रतिस सेकेंड में निकालते हैं तो यहाँ पर एक किलोमेटर तो यह हो गया लेकिन हमें कुशन में कितना दिया हुआ है बहतर किलोमेटर तो 72 इंटू पांच बट अठारा करेंगे तो यह हमारा 18 चुक के यह हो जाएगा 72 और 4 इंटू 5 बराबर यह हमारा 20 यह क्या निकल गया हमारा मीटर प्रतिस सेकेंड में यह हमारा आंसर निकल गया तो इस तरह से निकाल सकते हैं अगला कुशन इस तरह से देखते हैं कोई रेल गाड़ी 25 मीटर प्रतिस सेकेंड में 4 से चलती है उसकी 4 किलो मीटर प्रति घंटा में गयाद करना है तो इस बार हमें किलो मीटर को ना दे करकि यह हमें मीटर प्रतिस सेकेंड में दिया हुआ है यहाँ पे हमें किलो मीटर में दिया था formula चाल हमें क्या निकालना है किलोमेटर में निकालना है इस तरह से किलोमेटर पती गंटा में निकालना है आपको तो आप क्या करें यहाँ पे आप चेंज करें 25 इंटू 5 बट 18 वहाँ पे यूज कर रहे थे यह हमारा जस्ट अपोजिट यूज हो जाएगा मि मैं 18 वται पाँच हो जाता है अब इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो यह हमारा कितने 5 5 पंचे कितना हो गया 25 हो गया और यह 5 इंटू 18 हो गया इसको हम लोग मल्टिप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 40 और 5, 9, 90 मिटर, किलो मिटर प्रती गंटा में ग्यात हो गया है मिटर गंटा में ग्यात हो गया, इस तरह से आप कुशन को सौल करेंगे तो अगला कुशन इसी प्रकार से देख लेते हैं, थोड़ा सा नया टाइप पर कुशन है एक रेल गाड़ी की लंबाई 150 मिटर है और उसकी चाल 54 किलो मिटर है वहर रेलवे पट्री के किनारे खड़े बेक्ती को कितने समय में पार कर लेगे तो यहां पर क्या क्या शीज दिया हुए, रेल गाड़ी की अगर लंबाई है तो रेल गाड़ी की लंबाई आपको दिया हुए इस तरह से इंडिकेट करेंगे, लंबाई को आप दूरी भी वह सकते हैं तो आपको दूरी दिया हुए कितना 150 मिटर दिया हुए है चाल आपको दिया हुए है, चाल आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 14 Kilometer आपको चाल दिया हुआ है इस तरह से आप indicate कर लिजे, उसके बार वह है railway पटरी के किनारे खड़े देखती को कितने समय में पार कर लेगी तो यहाँ पे आपको समय नहीं दिया है और समय आपको ग्याद करना है तो यहाँ पे आप मेटर दिया हुआ यहाँ पे आपको किलो मेटर पती घंटा दिया हुआ है तो चाल को आपको सीधी बात है आपको मेटर पती सेकेंड में ग्याद करना होगा तो यह हमारा अठारा एकम अठारा और अठारा तिया कितना हो गया चोववन इसको मल्टिप्लाइ करेंगे 3 इंटू 5 करके तो यह हमारा पंद्रा क्या निकल गई है हमारा चाल निकल गया मीटर प्रती सेकेंड में ठीक है उसके बाद हम लोग formula का use करेंगे समय निकलने का formula क्या होता है शमय निकलने का formula आपको यहाँ पर मिलेगा दूरी बटे चाल तो दूरी बटे चाल यहाँ पर आप use कर सकते हैं तो आपको दूरी कितना मिल गया है 180 में और चाल कितना मिल गया पंद्रा इस तरह से अब आप इसको divide करेंगे तो ये कुेटे बार में कट जाएगा तो ये 10 कितना होगा 10 सेकेंड में वो खड़े ब्यक्ती को पार कर लेगी तो इस तरह से कुषन को स्वाल किया जा सकता है तो इन से सम्द्थित कुषन को ये basic कुषन है दूस्तो तो आप screenshot तो चलिए अगला कुशन देखते है 12 किलोमेटर प्रतिगंटा के चाल से चलती हुए एक रेल गाड़ी 180 मिटर लंबी है वह किसी सिगनल को कितने देर में पार कर जाएगी तो कुशन में क्या क्या चीज दिया है तो लिक लेते हैं उसको तो चाल आपको दिया हुआ है कितना ये 72 किलोमेटर प्रतिगंटा और क्या चीज दिया है रेल गाड़ी की लंबाई मिस दूरी भी आपको दिया हुआ है 180 मिटर इस तरह से आप लिक लेजे और वह किसी सिगनल को कितने देर कितने देर मिस समय तो समय को आपको फाइंड आट करना है तो यहाँ पर किलोमेटर दिया हुआ है और यहाँ पर मिटर दिया हुआ है तो चाल को हम लोग किस में चेंज कर लेते हैं मिटर प्रतिगंट में चेंज कर लेंगे तो meter प्रति सेकेंड में change करने के लिए आपको 5 बटे 18 का multiply करना होगा उसके बाद इसको कटा लेंगे तो ये 4 बार में कट जाएगा और इसको हम लोग into करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 20 meter प्रति सेकेंड इस तरह से चाल निकल गया अब यहाँ पर चाल निकल गया दूरी भी निकल गयी के meter में तो यहाँ पर sum निकाल सकते हैं तो sum बड़ाबर क्या होता है दूरी बटे चाल इसमें value को रख लेंगे तो हमारा answer निकल जाएगा दूरी हमें 180 और चाल कितना दिया है 20 meter तो इसको divide करेंगे तो कितना हो जाएगा यह 9 तो इस 9 second answer हो जाएगा means किसी signal को 9 second में पार कर जाती है signal means एक खंबा होगा या इस्तम होगा जिसमें हम signal indicate कराते हैं उसको इस्तम बोसकते हैं या तो फिर signal बोसकते हैं इसकी दूरी नगर्णी होती इसलिए इसका कोई माप नहीं हुआ है इसलिए हमारा आंसर 9 से के निकल जाएगा ठीक उसी तरह से अगला कुशन देख लेते हैं 40 किलो मेटर पती घंटे की चाल से चल रहे 300 मीटर लंबी रेल गाड़ी अपने ही दीशा में 4 किलो मेटर पती घंटे की चाल से चल रहे ब्यक्ति को कितने समय में पार कर जाएगी तो इस question में कितने समय समय निकालना है आपको और क्या के चीज़ दिया उसको लिख लिजी आप तो यहाँ पर चाल दिया हुआ है चाल कितना रेल गाड़ी की चाल आपको दिया हुआ है रेल गाड़ी की चाल आपको दिया हुआ है 40 km पती घंटा इस तरह से इंडिकेट करेंगे आप उसके बाद रेल गाड़ी की लंबाई मिज़ दूरी आपको दिया हुआ है कितना 300 मिटर आगे कुशन देख लेते हैं तो अपने ही दिशा में तो अपने ही दिशा में 4 km पती घंटा के चाल से चल रहे ब्यक्ति मिस ब्यक्ति की भी चाल दिया हुआ यहां पर ब्यक्ति की भी आपको चाल दिया हुआ कितना चाल दिया है 4 km पती घंटा तो यहां पर हमें 2 चाल मिल गया है एक रेल गाड़ी की चाल मिला है और दूसरा में ब्यक्ति की चाल मिला है लेकिन कौन सी दिशा मिला है वो अपने दिशा में मिला है means यहाँ पे रेल गाड़ी है चल रही है और यह ब्यक्ति उसी दिशा में ही आगे बढ़ रही है चार किलोमेटर पती गंटा की रफ्तार से आगे बढ़ रही है तो इसको सापेक्ष चाल निकालेंगे तो अपने दिशा में होता है तो उसको चाल को हम लोग minus करते हैं या फिर यह बिप्रित दिशा में होता है तो चाल को हम लोग क्या कर लेते हैं कर लिया जाता है तो यहाँ पे सापेक्ष चाल निकाल लेते हैं तो सापेक्ष चाल is equal to 40 minus 4 तो यह हो जाएगा हमारा 36 km प्रतिगंटा अब यहाँ पे आप चाल निकाल लेओं किसमें है km प्रतिगंटा में है और यहाँ पे जो दूरी है हो मीटर में है तो आप इस चाल को किसमें निकाल लेंगे मीटर प्रतिगंट में निकाल लेज़े तो 36 इन्टू 5 बटे 11 करके निकाल था हम लोग जानते हैं इसको divide करेंगे 2 से तो multiply करेंगे तो यह हमारा 10 meter 30 second में निकल गया अब चाल भी निकल गया अब दूरी भी निकल गया तो हम समय निकाल सकते हैं तो समय is equal to क्या होता है हमारा दूरी बटे चाल इसमें हम लोग value करेक लेंगे तो दूरी हमारा 300 और चाल हमारा 10 इसको divide करेंगे कितने बार चला जाएगा यह हमारा 30 बार में चला जाएगा तो यह 30 second यह हमारा answer हो जाएगा इस तरह से आप ट्रेशन को solve कर सकते हैं बहुत easy है दूस्तों तो please screenshot ले लिजे पहले आप तो आज के वीडियो में बस इतने ही दूस्तों तो फिर मिलेंगे most important वीडियो के साथ अगर चैनल को subscribe ने की हैं तो please subscribe कर लेजे और bell icon को press कर लेजे ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको time to time मिलता रहे तब तक के लिए धन्यावाद थैंक्यू very much फिर मिलेंगे most of video के साथ